नमस्कार, मैं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia news channel. Social media आज के समय में बॉलीवुड स्टार्स को लोगों से जोड़े रखने के लिए जहां फायदेमंद है, तो वहीं दूसरी तरफ कभी-कभी ये सितारों के लिए मुसीबत का सबब बन गया है। कई बार बॉलीवुड सितारों के नाम पर फेक आईडी बनाकर कई लोग उनका गलत इस्तेमाल करते हैं। हाल ही में अब ऐसा ही एक मामला सामने आया है vidya balan का, जहां उनके नाम पर एक शख्स ने सोशल मीडिया पर लोगों को बेवकूफ बनाकर ठगी की है। इस शख्स के खिलाफ विद्या ने mumbaipolice में अपनी शिकायत भी दर्ज कराई है। क्या है पूरा मामला, चलिए जानते हैं। दरअसल समाचार एजेंसी एएनआई ने अपने अधिकारी ट्विटर अकाउंट पर जानकारी शेयर करते हुए बताया कि vidya balan ने हाल ही में मुंबई के खास पुलिस स्टेशन में एक अनजान शख्स के खिलाफ FIR दर्ज कराई है। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि vidya balan के नाम से एक शख्स ने इंस्टाग्राम पर फेक आईडी बनाई हुई है, जहां पर वो लोगों से पैसे की डिमांड कर रहा था। इतना ही नहीं, वह शख्स vidya balan के नाम पर सिर्फ पैसे की ठगी नहीं कर रहा था, बल्कि उन्हें नौकरी दिलाने का वादा भी कर रहा था। mumbaipolice ने आईपीसी की धारा छियासठ के तहत मामला दर्ज किया है। बता दें, vidya balan फिल्मों में भले ही इन दिनों कम नजर आ रही हैं, लेकिन वह सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं। vidya balan के इंस्टाग्राम पर 9 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। वह आए दिन फैंस के साथ मजेदार रील्स शेयर करती हैं। vidya balan की फिल्मों की बात करें तो एक्ट्रेस एक बार फिर से जल्द ही बड़े पर्दे पर मंजुलिका बनकर लौटने वाली हैं। कुछ दिनों पहले ही कार्तिक आर्यन ने भूत भूल भुलैया 3 में ओरिजिनल मंजुलिका का वेलकम किया था। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहे Public Asia News चैनल। नमस्कार।